हेलो स्टूडेंट, Jay Academy के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। आप सभी की पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी और अगर अच्छी नहीं भी चल रही होगी तो अब Jay Academy से के साथ जुड़ने के बाद में आपकी पढ़ाई अच्छी चलने लग जाएगी, ठीक है। तो माई सेल्फ Lokendra Singh, जैसा कि अपन ने लास्ट क्लास में सॉल्यूशन एटॉमिक स्ट्रक्चर खत्म कर चुके हैं, अब एक नया चैप्टर लेके आए हैं अपन periodic table, ठीक है। तो अपन periodic table स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो अपना periodic table स्टार्ट करते हैं। periodic table की ज़रूरत क्यों पड़ी, एक होता है ना अपन कोई भी चीज़ पढ़ते हैं तो अपन को पता होना चाहिए कि भाई उसकी क्यों आवश्यकता पड़ी, क्यों ज़रूरत पड़ी, वही अपन यहाँ पर देखने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देखो periodic table की ज़रूरत इसलिए पड़ी कि कोई भी जो चीज़ें होती है ना तो उसको अपन को सिस्टम के अंदर जा, जा, मतलब जमा कराना पड़ता है। किस तरीके से, जैसे अपन ने देखा, देखते हैं कि ये दो अलमारी है, ठीक है, ये दो अलमारी है और एक लड़का है और ये एक लड़की है, ठीक है, और ये क्या है, एक घर है, ठीक है। तो इसमें एक लड़का रहती है, एक अपनी लड़की रहती है, ठीक है। तो अपन सिंपल सी चीज समझे कि अगर अपन को कभी भी किसी भी चीज की जरूरत पड़ जाए अचानक, या अपन स्कूल जा रहे हैं, मान लो नौ बजे का अपने स्कूल का टाइम है और साढ़े आठ बजे अपन जगे जगे हैं, अब आधा घंटे में अपन सब कुछ कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते। तो अपन क्या करेंगे, सारी चीजें सिस्टम के अकॉर्डिंग इस अल, इस अलमारी के अंदर अपन रखेंगे कि यहाँ अपन ने फिजिक्स की बुक रखी, यहाँ पर ने CHEMISTRY की रखी, यहाँ पर ने बायो की रखी, यहाँ पर ने ड्रेस रखी। तो अपने लिए क्या है, आसान रहेगा। अपन को जो आवश्यकता है सीधा हाथ डाला, निकाला, तुरंत पहनकर अपन स्कूल निकल लिए। तो ये क्या है, एक सिस्टमेटिक अरेंजमेंट जरूरी होता है। तो सेम टू सेम एक सिस्टमेटिक अरेंजमेंट के ही लिए अपन को क्या है, periodic table की अपन को जरूरत पड़ी, ठीक है। तो सन अठारह सौ सन अठारह सौ की तक इकतीस एलिमेंट डिस्कवर हुए थे। उसके बाद में अगर अठारह सौ पैंसठ तक की बात करें अपन तो 63, 2016 में जाके 118 एलिमेंट अपने डिस्कवर हो पाए, जिनको अपन periodic table के अंदर पढ़ते हैं। तो आपको सबसे पहले ये समझना चाहिए कि periodic table की आवश्यकता क्यों पड़ी, कि जो एलिमेंट थे उनको एक सिस्टम, एक, एक अरेंजमेंट अच्छा से उनको अपन कर पाए, इसी वजह से इनका periodic table को अपन को क्या है जरूरत पड़ी, जो अपन ने यहाँ पर अभी एक एग्जाम्पल के थ्रू अपन ने समझ लिया। क्योंकि एग्जाम्पल के थ्रू अपन समझते हैं तो चीज़ों को समझना क्या आसान होता है, लॉन्ग टर्म तक अपन को उसको याद रख सकते हैं, क्योंकि फंडामेंटल चीज़ें हैं, ठीक है। तो आपसे कभी कोई पूछ ले कि periodic table की आवश्यकता क्यों पड़ी तो आपको पता चल गया होगा, ठीक है। उसके बाद अपन आगे बात करते हैं, explain discovery of atomic number and modern periodic table. तो अपन इसके बारे में अगर बात करें तो सबसे पहले जो मोजले है, इन्होंने जो periodic table है इसको बहुत अच्छे से डिस्क्राइब किया। किस तरीके से किया, इन्होंने बताया कि कोई भी अपन एक एलिमेंट लिया इन्होंने, ठीक है, और इसके ऊपर इन्होंने क्या किया, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव डाली। क्या डाली, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इसके ऊपर डाली। तो ये क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव डालेंगे तो अपन यहाँ से क्या है, एक वेवलेंथ निकलेगी। और इन्होंने ये वेवलेंथ के अकॉर्डिंग, इन्होंने ये वेवलेंथ के अकॉर्डिंग क्या है, इस चीज को बताया एटॉमिक नंबर के थ्रू। कैसे, अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव आ जाएगी तो फिर क्या आ जाएगी बताओ, फ्रिक्वेंसी आ जाएगी। और फ्रिक्वेंसी आ जाएगी तो फ्रिक्वेंसी के बारे में बताया था कि जो फ्रिक्वेंसी है और जो एटॉमिक नंबर है इसका ग्राफ इस तरीके से इंक्रीज होगा, मतलब जैसे जैसे एटॉमिक नंबर बढ़ेगा इस तरीके से ये दोनों चीजें क्या है आपस में बढ़ती जाएगी, क्योंकि लेमडा है तो आपको पता है लेमडा से आप मास निकाल सकते हो, तो एटॉमिक नंबर के थ्रू ही इन्होंने ये सारी चीजें क्या है इसको डिस्क्राइब किया। तो आपको समझ में आ गया होगा कि मोजले आया, इन्होंने एटॉमिक नंबर के अकॉर्डिंग periodic table का पूरा सिस्टमेटिक वे में उसको रेडी किया। और किस तरीके से किया, कोई भी एक एलिमेंट लिया, उस पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव डाली तो उसकी जो वेवलेंथ निकली उसके अकॉर्डिंग इन्होंने क्या है पूरे एलिमेंटों को periodic table के अंदर अरेंजमेंट किया। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद अपन नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। सिंपल सा मोजले वही develop atomic number concept of the atom, ठीक है, जो अभी अपन ने डिस्कस किया है वही सिंपल यहाँ पर लिखा हुआ है। ठीक है, उसके बाद अपन बात करते हैं कि periodic table के अंदर क्या-क्या चीजें हैं, कितने, अ, यहाँ पर अपन पीरियड पढ़ेंगे, कितने ग्रुप पढ़ेंगे, पीरियड के, के, किस तरीके से होते हैं, ग्रुप किस तरीके से होते हैं, ये बेसिक बेसिक चीजें हैं जो अपन नाइन्थ टेंथ क्लास में भी डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो आप देखो basically the periodic table is arrangement in order of increasing atomic number, जो मोजले ने बात बोली थी वही सेम यहाँ पर लिखी हुई है कि जो periodic table है उसके अंदर जो अपन अरेंज, जो अपन अरेंजमेंट करेंगे वो atomic number increasing atomic number के द्वारा अपन करेंगे, जिसका जितना ज्यादा एटॉमिक नंबर होगा वो आगे इस तरीके से बढ़ते जाएगा। और horizontal row are called periods, there are seven, मतलब कितने पीरियड होते हैं periodic table के अंदर, सेवन होते हैं। जो हॉरिजॉन्टल रो है एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो ये सारे के सारी चीजें क्या है आपके पीरियड्स होते हैं। ठीक है स्टूडेंट, उसके बाद अपन बात करें कि vertical column, vertical column are called group. जो वर्टिकल कॉलम अपन पढ़ते हैं ये सारे के सारे क्या होते हैं, ग्रुप होते हैं, और जिनकी संख्या कितनी होती है एटीन, अठारह ग्रुप होते हैं। तो कभी कभार आपसे बेसिक क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में कि periodic table के अंदर कितने पीरियड होते हैं और कितने ग्रुप होते हैं, और हॉरिजॉन्टल वाले क्या है और वर्टिकल वाले क्या है। तो आपको पता चल गया होगा कि सेवन पीरियड होते हैं और एटीन क्या होते हैं स्टूडेंट, ग्रुप होते हैं। अब आपको समझ में आ गया होगा। अपन बात कर लेते हैं एक, देखो आप एक दो तीन चार पाँच छः इस तरीके से अपन जाएँगे तो ये एटीन तक क्या है आपके सारे के सारे ग्रुप है। उसके बाद में अपन डिटेल में बात करते हैं इसके बारे में। Modern periodic table, this is statement about the behaviour of the element when they are arrange in specific order और इन इट्स रिप्रेजेंट स्टेटमेंट। ये क्या है, एक स्टेटमेंट दिया था इन्होंने कि जो फिजिकल प्रॉपर्टी है, केमिकल प्रॉपर्टी है, इनके द्वारा भी अपन क्या करते हैं यहाँ पर एलिमेंट का क्या करते हैं, अरेंजमेंट करते हैं। उसके बाद अपन आगे बात करते हैं periodic table के बारे में। सबसे पहले देखो आप periodic table आपको सामने है, ठीक है। तो ये जो सबसे पहले अपन जो पढ़ते हैं इनको बोलते हैं अपन एल्काइल मेटल और इनको बोलते हैं एल्काइल अर्थ मेटल AEM, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए, आप ट्रिक से याद रख सकते हो, हेलिना की रब से फरियाद, ठीक है, आप याद कर सकते हो।
बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी, ये इसकी ट्रिक है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि ये जो दोनों है इनको मिला के जो ब्लॉक बनता है उसको बोलते हैं अपन एस ब्लॉक एलिमेंट। ये सारे के सारे क्या है, एस ब्लॉक के अंदर वाल, आने वाले एलिमेंट है। तो आपसे कभी भी periodic table को अगर बेसिक चीजें पूछ सकता है कि ये जो अपना फर्स्ट ग्रुप जो आ रहा है इसको अपन क्या बोलते हैं, एल्काइल मेटल बोलते हैं इनको। और अगर इनकी ट्रिक आप फिर से बता देता हूं आपको, हलीना की रब से फरियाद, ठीक है, आप याद रख सकते हैं। इसके बाद में दूसरा है एल्काइल अर्थ मेटल, इनको अपन किस तरीके से याद रख सकते हैं, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी, इस ट्रिक से आप इसको याद रख सकते हैं। और दोनों को मिला के कंबाइंड फॉर्म में कौन सा ब्लॉक आ जाएगा आपका, एस ब्लॉक आ जाएगा, आपको I think याद रहेगा। उसके बाद में अपन बात करते हैं थर्टीन से लेके एटीन ग्रुप तक, एटीन ग्रुप तक थी। तो ये जो थर्टीन ग्रुप है इसको बोल, बोलते हैं अपन बोरोन फैमिली। क्या बोलते हैं, बोरोन फैमिली। और फोर्टीन को अपन बोलते हैं कार्बन फैमिली, और इसको बोलते हैं अपन nitrogen family, oxygen family, halogen family. और ये सारी की सारी क्या है आपकी नोबल गैस होती है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि नोबल गैस कौन से ग्रुप के अंदर आती है, एटीन ग्रुप के अंदर आती है। और सेवनटीन ग्रुप के अंदर क्या आता है आपके हेलोजन एटम आते हैं। तो ये चीजें आपको एकदम अच्छे से आनी चाहिए। इनकी ट्रिक अपन सीख लेते हैं। बैंगन आलू गाजर इन थैला, बैंगन, बैंगन आलू गाजर इन थैला, ये आप थर्टीन ग्रुप के याद रख सकते हो। फोर्टीन ग्रुप कार्बन फैमिली आप याद रख सकते हो। कहे सीताजी सुनो प्रभु, किस तरीके से आप याद रखेंगे, कहे सीताजी सुनो प्रभु। उसके बाद अपन नाइट्रोजन फैमिली को याद रख सकते हैं, किस तरीके से याद रखोगे, नानी पापा आंसू सब बीमार। किस तरीके से याद रखोगे, नानी पापा आंसू सब बीमार। उसके बाद ऑक्सीजन फैमिली का आप याद रख सकते, याद मतलब याद कर सकते हो कैसे, ओल्ड स्टाइल से टीपो। जैसे एग्जाम में अपन बचपन में चीटिंग करते थे ना, तो वो किस तरीके से याद रखोगे आप, ओल्ड स्टाइल से टीपो। उसके बाद में फिर कल बाहर आई आंटी, आप सेवनटीन ग्रुप हेलोजन फैमिली को किस तरीके से याद रख सकते हो, फिर कल बाहर आई आंटी। एटीन ग्रुप सबसे इंपॉर्टेंट है, नोबल गैसेज होती हैं ये, आप इसको किस तरीके से याद रख सकते हो, हीना नीना और करीना की जिरोक्स रानी, हीना नीना और करीना की जिरोक्स रानी। ये सारे के सारे जो एलिमेंट होते हैं स्टूडेंट, ये सारे के सारे इनको बोलते हैं अपन पी ब्लॉक एलिमेंट। क्या बोलते हैं, पी ब्लॉक एलिमेंट। आप अच्छे से इसको याद रखना, सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद में अपन बात करते हैं डी ब्लॉक के बारे में। तो ये सारे के सारे थ्री से लेके ट्वेल्व तक ये क्या है आपके सारे के सारे डी ब्लॉक एलिमेंट है। क्या एलिमेंट है, डी ब्लॉक एलिमेंट। और इनको अपन बोलते हैं, एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, इन सबको अपन बोलते हैं ट्रांजिशन एलिमेंट। क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट। और इसमें से एक्सेप्शन होते हैं जेड एन, C D और एच जी, ये सारे के सारे क्या हैं आपके एक्सेप्शन है। तो अपन एक लाइन याद रख सकते हैं, all D block element are transition element except Z N, C D and H G, ठीक है, आप याद रखोगे। और वही ट्रिक बात करें अपन, साइंस टीचर विनीता कृपलानी मन फेकोनी क्यों जान जलाती हो, यारी जरा निभा मौत तक रुके राहे पे आग में कूद जा। आप इस तरीके से इनको याद रख सकते हैं। फिर से मैं बता दे, बता देता हूँ कैसे याद रखना है आपको। साइंस टीचर विनीता कृपलानी मन फेकोनी क्यों जान जलाती हो, यारी जरा निभा मौत तक रुके राहे पे आग में कूद जा। इस तरीके से आप डी ब्लॉक एलिमेंट याद रख सकते हो। उसके बाद में ये सारे के सारे एफ ब्लॉक के अंदर आते हैं, इनको अपन बोलते हैं inner transition element, inner transition element, ये भी आप अच्छे से याद रख सकते हो, ठीक है। तो पूरा periodic table आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से अपन को याद रखना है, कौन कौन से ग्रुप है, कौन कौन से पीरियड है, सेवन पीरियड है, अठारह ग्रुप इसके अंदर आते हैं, एस ब्लॉक क्या है, पी ब्लॉक क्या है, डी ब्लॉक क्या है, एफ ब्लॉक क्या है, इनको क्या क्या बोलते हैं, इनको किस तरीके से अपन को याद रखना है, ये सारी चीज़ें अपन ने आपके सामने डिस्कस की। इसको और डिटेल में अपन डिस्कशन करते हैं आगे जाके। Classification of modern period on the किसके ऊपर, बेस के ऊपर, ठीक है। तो अपन ब्लॉक के ऊपर इनको बात करते हैं। तो सबसे पहले आ जाता है एस ऑर्बिटल। तो देखो अगर आपको ब्लॉक के बारे में मैं बताऊं ना, तो आपको देखो मैंने अपन ने लास्ट लेक्चर में अपन ने डिस्कस किया है एटॉमिक स्ट्रक्चर में, अच्छे से आपको याद हो तो S block, S orbital, P orbital, D orbital और एफ ऑर्बिटल। एस ऑर्बिटल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन फिल कर सकते हैं, टू इलेक्ट्रॉन फिल कर सकते हैं, और जितने मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन फिल कर सकते हैं उतने ही क्या होंगे ब्लॉक में, क्या होंगे, ग्रुप होंगे, याद रखोगे आप। तो आप बताओ एस ऑर्बिटल में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं तो कितने ग्रुप होंगे एस ब्लॉक, एस ऑर्बिटल के अंदर, दो ग्रुप, याद रखोगे। पी ऑर्बिटल में कितने फिल कर सकते हैं मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन, सिक्स कर सकते हैं, अपन ने कल ही डिस्कस किया है, तो कितने ग्रुप हो जाएंगे आपके, सिक्स ग्रुप हो जाएंगे। डी ऑर्बिटल में आप मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन फिल कर सकते हो, टेन इलेक्ट्रॉन कर सकते हो, तो आपके कितने ग्रुप हो जाएंगे, टेन ग्रुप हो जाएंगे डी के अंदर, अपन ने देखे ही थे, देख लो एक बार और आप। डी ब्लॉक में कितने होते हैं, टेन होते हैं, आप गिन लो थ्री से लेके और ट्वेल्व तक जाएंगे तो वो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो। उसके बाद अपन बात करते हैं एफ ओवर एफ ऑर्बिटल के बारे में। एफ ऑर्बिटल में मैक्सिमम अपन इलेक्ट्रॉन कितने फिल कर सकते हैं, फोर्टीन कर सकते हैं। कल अपन ने देखा था इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी अपन ने सीखा था कल, अगर कोई कितने क्लास अटेंड करी थी अपनी डिस्कशन वाले में भी एक दो क्वेश्चन आए थे, वहां भी अपन ने देखे थे। तो मैं आपको बता देता हूँ जिन्होंने लास्ट क्लास मिस कर दी है वो अपने चैनल पे जाके और अपने लास्ट क्लास देख सकते हैं। अपने इस कोर्स के अंदर आपको मैंने पहले भी बताया था, अपनी वन शॉट सीरीज चल रही है, इसके अंदर अपन एक लेक्चर के अंदर थ्योरी वाले में पूरा कंप्लीट थ्योरी डिस्कशन करते हैं और उसके नेक्स्ट लेक्चर के अंदर अपन जाके इन सारे क्वेश्चन डिस्कस करते हैं इस चैप्टर के, ठीक है। और क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था कि सारे क्वेश्चन में अपन क्या करते हैं, जो एनसीईआरटी की जो इंपॉर्टेंट लाइन है वो भी अपन इंक्लूड करते हैं, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो होते हैं एग्जाम के अंदर आए हुए हैं उनको भी अपन डिस्कस करते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट जो इस साल आ सकते हैं आपके एग्जाम में, वो सारी चीज़ें अपन जो प्रोबेबिलिटी होती है, मैक्सिमम आने के चांस होते हैं, उस तरीके के प्रॉब्लम आपके पास लेके आते हैं, ताकि आप उनको अभी से सॉल्व करना सीखे तो आपको आगे प्रॉब्लम नहीं आए। तो आप याद रखना, अगर आप अभी भी नहीं जुड़े हैं हमारे साथ तो बिल्कुल जुड़ जाइए। इस चैनल के पास आपके साथ बहुत कुछ आने वाला है और जल्दी ही अपना कोर्स कल से अपना ऐप पे भी स्टार्ट कर रहे हैं, तो वहाँ पर जाके आप लॉन्ग कोर्स में भी अपने साथ जुड़ सकते हैं और अपन से पर्सनल गाइडेंस भी ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अपन आगे बात करते हैं, ये आपको समझ में आ ही गया होगा। एस में दो ग्रुप होते हैं, पी में सिक्स, डी में टेन और एफ में बात करें तो अपन फोर्टीन ग्रुप होते हैं आपके, ठीक है। उसके बाद अपन आगे बात करते हैं एस ब्लॉक के बारे में। एस ब्लॉक के बारे में अपन बात करें तो एस में आपको पता है, एस में अगर मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, या तो वन आएगा या एस टू आएगा। अगर एस में वन इलेक्ट्रॉन लास्ट सेल में आ रहा है तो वो हो जाएगा ग्रुप वन, और अगर एस में टू आ रहा है तो क्या हो जाएगा वो ग्रुप सेकंड। तो आपको कभी भी कोई भी एलिमेंट का कॉन्फ़िगरेशन दिया हो और आपसे पूछे कि ये कौन से ग्रुप से बिलोंग करता है, तो आप सिर्फ और सिर्फ कॉन्फ़िगरेशन देख के बता सकते हो। अगर लास्ट इलेक्ट्रॉन अगर आपका वन आ रहा है एस के ऊपर तो आपका ग्रुप फर्स्ट होगा, और अगर सेकंड आ रहा है लास्ट इलेक्ट्रॉन तो आपको पता चल जाएगा वो ग्रुप क्या होगा आपका, बताओ सेकंड ग्रुप होगा। आपको मैंने पहले ही बताया था कि ग्रुप फर्स्ट को अपन बोलते हैं एल्कली मेटल और ग्रुप सेकंड को बोलते हैं अपन एल्कलाइन अर्थ मेटल। कितना सिंपल है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपने भरना सीख ही लिया। लास्ट क्लास, लास्ट क्लास में अपन ने एकदम उसको अच्छे से डिस्कस किया था। तो आई होप ये सारी चीज़ आपको समझ में आई रही होगी। अगर आपसे कंपटीशन एग्जाम के अंदर कभी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि S block, P block, D block, F block का जनरल जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, तो आपको पता होना चाहिए। कभी भी आपसे जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पूछे तो आपका पता है मैंने एस में वन भी आ सकता है, टू भी आ सकता है, तो ये आपका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा N S one two two, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना ताकि आपका कभी क्वेश्चन गलत नहीं हो। अपन बात करते हैं नेक्स्ट पी ब्लॉक के बारे में। पी ब्लॉक अपन ने डिस्कस किया ही था, कहाँ से स्टार्ट करेंगे, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन और एटीन पी ब्लॉक होता है। बोलो, अपन ने ट्रिक सीखी थी, ये सारे मेटल है, ये सारे क्या है मेटलॉइड है, ये सारे क्या है नॉन मेटल है। तो ये भी आप याद रख सकते हो कि ये सारे के सारे मेटल है और ये आपके नॉन मेटल है, ये मेटल है, ठीक है। ये आप याद रख सकते हो। जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसका क्या होता है, N S two N P one two six. याद रखना क्या होता है, N S two N P one two six. अब अपन ग्रुप बाय अगर इनका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बात करें कि थर्टीन ग्रुप का जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, फोर्टीन का क्या होगा, फिफ्टीन का क्या होगा, सिक्सटीन का क्या होगा, सेवनटीन का क्या होगा, एटीन का क्या होगा। तो मैं आपको खुद को लिखना सिखाता हूँ ट्रिक से। अपन ने फर्स्ट एलिमेंट उठाया थर्टीन ग्रुप का बोरोन, तो बोरोन में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं बताओ, फाइव। तो अपन फिल करो one S two, two S two और टू पी वन, ठीक है, मतलब एन एस टू और एन पी वन हो गया। तो अपन इसको क्या लिखेंगे जनरल, एन एस टू और एन पी वन। तो इसका क्या हो जाएगा बताओ, N S two N P two, इसका क्या हो जाएगा फिफ्टीन वाले का N S two N P three, N S two, N P four, N S two और एन पी फाइव, और इसका क्या हो जाएगा N S two N P six, जो कि क्या है आपका नोबल गैस है। नोबल गैस क्यों? क्योंकि ये लास्ट सेल आपकी इसकी क्या हो गई, फुल हो गई पूरी। तो आप बिल्कुल याद रखोगे। आप आपने जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देख लिया, थर्टीन का क्या होता है, फोर्टीन का क्या होता है, फिफ्टीन का क्या होता है, सिक्सटीन का क्या होता है, सेवनटीन क्या होता है, एटीन का क्या होता है। आपसे एग्जाम में ऐसे पूछेगा कार्बन फैमिली का जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, तो आप बोल दोगे N S two N P two होगा। मतलब एन एस टू तो फिक्स फुल हो ही गया, एन पी वन से स्टार्ट करेंगे और अपन कहाँ तक जा रहा है एन पी सिक्स तक। तो इसका जनरल इलेक्ट्रॉनिक एन एस टू तो फिक्स कर दिया, और एन पी क्या है, वेरिएबल है जो वन से लेके सिक्स तक वेरी करता है। तो आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा बिल्कुल, ठीक है। एकदम एक एक चीज अपन कॉन्सेप्ट क्लियर करते चलेंगे, आपका कोई भी कॉन्सेप्ट मिस नहीं होने वाला। सारी चीजें अपन ट्रिक के साथ समझेंगे, एकदम अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे ताकि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आए। लेकिन ये लेक्चर देखने के बाद में आप इसकी क्वेश्चन सीरीज में जरूर आना, जरूर जुड़ना अपने साथ में, क्योंकि वहाँ बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा और बहुत सारी चीज़ें अगर कुछ वन शॉट है अपन थोड़ी डिस्कस करते हैं, कुछ अगर एक दो चीज़ें छूट भी जाती है कॉन्सेप्ट तो अपन वो क्वेश्चन के थ्रू अपन को क्या कर सकते हैं, कवर कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अपन आगे बात करते हैं ट्रांजिशन एलिमेंट, ये आपका आ गया क्या, डी ब्लॉक एलिमेंट, ठीक है। तो देखो सबसे पहले जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो यहाँ पर ये थोड़ा सा इन्होंने हाँ सही लिखा है, एन माइनस का वन डी वन टू टेन और एन एस टू क्या है, ये इसका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। जैसे मैं बात करूँ साइंस टीचर विनीता कृपलानी मन फेकोनी क्यों जान जलाती हो, ठीक है, ये क्या है आपका डी ब्लॉक एलिमेंट है। तो जैसे अभी मान लो अपन को क्रोमियम का लिखना है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो अपन क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, तो आपको पता है एक्सेप्शन होता है, एटीन इलेक्ट्रॉन तो आपके आर्गन तक हो गए, ठीक है, नोबल गैस है। उसके बाद में इसका हो जाएगा आपका थ्री डी फाइव और फोर एस वन, क्योंकि फोर्टीन होते हैं, एटीन और सिक्स कितना हो गया आपका फोर्टीन। ये एक्सेप्शन क्यों होता है, मैंने आपको बताया था लास्ट क्लास में, आ, जो क्रोमियम है ये हाफ फील्ड स्टेबल होता है बहुत ज़्यादा, तो ये क्या बनाता है, हाफ फील्ड ऑर्बिटल बनाता है, हाफ फील्ड ऑर्बिटल बनाता है, इसलिए क्या है क्रोमियम का इस तरीके से लिखेंगे अपन। अगर scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc, इस तरीके से आपसे किसी भी एलिमेंट का आपसे पूछे तो कुछ नहीं करना आपको, वही ये सीरीज आपको पता है जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो अपन थ्री डी से स्टार्ट करेंगे, यहाँ थ्री डी वन आ जाएगा, उसके बाद में वहाँ पर इस तरीके से अपन स्टार्ट कर देंगे three D one four S two, उसके बाद में धीरे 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 ये क्या है आगे बढ़ जाएगा। जैसे आपसे अभी पूछता स्कैंडियम का क्या है, तो आप आराम से लिख देते वही आर्गन एटीन तक हो गया, थ्री डी वन और फोर एस टू हो जाता। इस तरीके से अपन टाइटेनियम के बारे में बात करते, वही आर्गन थ्री डी में टू आ जाता और फोर एस टू हो जाता। बताओ कितना सिंपल है। इस तरीके से अपन को आगे बढ़ने हैं। याद रखना कॉपर सबसे इंपॉर्टेंट है क्रोमियम एंड कॉपर, ये दोनों एक्सेप्शन होते हैं। क्रोमियम में ये क्या बनाता है आपका हाफ फील्ड ऑर्बिटल बनाता है, तो three D five four S one कर देते हैं, और कॉपर आपका फुल फील्ड बनाता है, तो इसका याद रखना थ्री डी नाइन और क्या हो जाएगा, थ्री डी नाइन आता है लेकिन थ्री डी टेन कर देंगे, फुल फील्ड कर देंगे, उधर उधर से क्या हो जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन आपका कम हो जाएगा। इस तरीके से आप ये सारे आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन याद रख सकते हो। Chromium and copper D block के अंदर एक्सेप्शन होते हैं। एक्सेप्शन क्या होते हैं, कुछ नहीं होते, सिर्फ हाफ फील्ड और फुल फील्ड ऑर्बिटल जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा स्टेबल होते हैं, तो उनको स्टेबल बनाने के लिए अपन क्या करते हैं, उनको हाफ फील्ड और फुल फील्ड बना देते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको एकदम अच्छे से समझ में आई होगी। अपन उसके बाद में अपन आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब अपन डिस्कस करते हैं एफ ब्लॉक के बारे में। एफ ब्लॉक के बारे में डिस्कस करने से पहले आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सबसे पहले इंपॉर्टेंट याद है, याद रखना है। मैंने बत, ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पर गलत लिख दिया है, मैं आपको बता देता हूँ सही क्या है। एन माइनस का two F one two fourteen, ठीक है। उसके बाद में एन माइनस का वन डी जीरो से लेके टू तक वेरी करता है। उसके बाद में आपका क्या हो जाएगा एन एस टू। ये क्या होता है, इसका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है, जो आपको याद रखना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। ये क्या है, एग्जाम में बहुत डायरेक्ट पूछा जाता है आपसे, डायरेक्ट पूछ लेते हैं, काफी बार पूछा गया है आपके कंपटीशन एग्जाम में कि डी एफ ब्लॉक के एलिमेंट जो होता है उसका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, तो आपसे पूछे तो आपका कोई क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद अपन आगे बात करते हैं। ये आ गया आपका before moving further let's know, अपना इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये बोल रहा है आपको, ये इंपॉर्टेंट ऐसे लिखा है आपके लिए कि जो अपन मूव कर रहे हैं ये सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इनको अपन को सबको ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद में अपन बात करते हैं स्क्रीनिंग अफेक्ट, शील्डिंग अफेक्ट के बारे में। तो देखो ये एकदम आसान है, एक मिनट में आपको समझ में आ जाएगा। कोई भी एक न्यूक्लियस है पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। अब ये क्या है ना, अपन इलेक्ट्रॉन फिल फिल करना चालू कर रहे हैं। अब ये न्यूक्लियस है तो ये करता है इलेक्ट्रॉन लविंग है, तो इसको तो ये क्या क्या करेगा, पकड़ा रखेगा। लेकिन धीरे धीरे जैसे अपन आगे बढ़ेंगे तो ये इलेक्ट्रॉन ये इलेक्ट्रॉन आपस में क्या करेगा, रिपल्सन लगाएगा। तो ये रिपल्सन लगाएगा तो ये इलेक्ट्रॉन को भगाएगा, तो ये वाला जो न्यूक्लियस है, ये जो लास्ट इलेक्ट्रॉन होगा उसको उसको इतना प्यार कर ही नहीं पाएगा, उसको इतना पकड़ ही नहीं पाएगा। तो ये जो होता है इसको क्या बोलते हैं अपन, स्क्रीनिंग अफेक्ट बोलते हैं, या इसको क्या बोलते हैं, शील्डिंग अफेक्ट। स्क्रीनिंग अफेक्ट अथवा शील्डिंग अफेक्ट। याद आ गया? कोई आपसे पूछे स्क्रीनिंग अफेक्ट क्या है, शील्डिंग अफेक्ट क्या है, तो अब आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, कि क्या होता है। कुछ नहीं, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन का रिपल्सन होता है, तो जो न्यूक्लियस है वो जो इलेक्ट्रॉन है उसको पकड़े पकड़ नहीं पाता, वो शील्ड कर देता है उसको। तो यही सारी चीज़ें इस जो ये इसके आप इस स्ट्रक्चर द्वारा समझ सकते हो, वही न्यूक्लियस है, अट्रैक्शन कर रहा है ये फर्स्ट वाले को तो, लेकिन लास्ट वाले को ये आपस में रिपल करेंगे, नहीं कर पाएगा तो ये शील्ड हो जाता है। इसको बोलते हैं अपन स्क्रीनिंग अफेक्ट या शील्डिंग अफेक्ट। सारी चीज़ें आपके सामने लिखी हुई है, आप इसको पढ़ के समझ सकते हो। बेसिकली मैंने आपको डायरेक्ट समझा दिया, ठीक है। उसके बाद अपन आगे बढ़ते हैं।
उसके बाद में अपन बात करते हैं अफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होता है। अब आपको कुछ नहीं, अफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज को अपन जेड स्टार से डोनोट करते हैं, जो होता है आपका जेड माइनस सिग्मा। क्यों सिग्मा क्यों आया, यही आपका सिग्मा क्या है, स्क्रीनिंग कांस्टेंट है, क्योंकि पहले चार्ज जेड था, लेकिन लास्ट इलेक्ट्रॉन पे अपन जाएंगे, लास्ट इलेक्ट्रॉन पे अपन जाएंगे तो वो क्या है, उसको इतना पकड़ नहीं पाएगा, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन का रिपल्सन होएगा, तो वो क्या है थोड़ा सा कम हो जाता है। तो इसको बोलते हैं अपन जेड स्टार और जेड माइनस सिग्मा, जो कि क्या है सिग्मा आपका स्क्रीनिंग कांस्टेंट है, ठीक है। उसके बाद में अपन आगे बात करते हैं, ये देखो ये ऑर्डर लिखा हुआ है आपका सिंपल सा, more than number of inner shell more will be the value of sigma, मतलब इनर सेल जितना ज्यादा होगा उसकी सिग्मा वैल्यू ज्यादा होगी। और अगर अपन ऑर्बिटल में पूछे तो N S, N P, N D, N F, ये क्या है आपका जो स्क्रीनिंग इफेक्ट है उसका ऑर्डर है, क्योंकि एस ऑर्बिटल बिल्कुल पास होगा न्यूक्लियस के तो बहुत अच्छे से पकड़ा रखेगा, तो क्या है ज्यादा हो जाएगा स्क्रीनिंग इफेक्ट, ठीक है। तो एस ऑर्बिटल के ज्यादा सबसे, फिर पी, फिर डी, फिर ये एफ, ये इंपॉर्टेंट ऑर्डर है, याद रखना, डायरेक्ट आपसे कभी एग्जाम में पूछ सकता है तो आपको पता होना चाहिए। एस ऑर्बिटल देख लो इस तरीके से बनता है, पी इस तरीके से, डी ये, और ये क्या है आपका एफ ऑर्बिटल है, ये आपकी सारे क्या है टॉप, ठीक है। तो अपन आगे बढ़ते हैं, सिंपल से आपको समझ में आ गया, बेसिकली ऑर्डर पता होना चाहिए, और ये आपकी सिंपल सी इंपॉर्टेंट लाइन थी जो मैंने आपको बता दी। उसके बाद अपन आगे बात करते हैं स्क्रीनिंग इफेक्ट के बारे में। देखो स्क्रीनिंग जो इफेक्ट होता है ये क्या है, अपन लेफ्ट से राइट जाते हैं तो क्या करता है, डिक्रीज करता है, और ऊपर से नीचे आते हैं तो क्या करता है, इंक्रीज करता है, क्योंकि ऊपर से नीचे आएंगे तो आपकी क्या है सेल ऐड हो जाएंगी तो साइज बढ़ती जाएगी, तो ये क्या करेगा इंक्रीज करेगा। और लेफ्ट से राइट जाएंगे तो ये क्या करता है डिक्रीज करता है, क्योंकि जेड स्टार और जेड माइनस सिग्मा, आपको पता चला ना भाई कि स्क्रीनिंग इफेक्ट है। जैसे जैसे अपन आगे जाएंगे तो उसका जो न्यूक्लियस है वो लास्ट इलेक्ट्रॉन पे क्या है उतना अपना जो फोकस वो नहीं कर पाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन का क्या होता है रिपल्सन होता है। तो ये आपको समझ में आ ही गया होगा कि स्क्रीनिंग इफेक्ट क्या है। उसके बाद में नेक्स्ट अपन आगे बात करते हैं, ये आ जाता है आपका affective nuclear charge. Affective nuclear charge आप याद रखना, ये लेफ्ट से राइट जाने पर क्या करता है इंक्रीज, और ये क्या करता है आपका डिक्रीज ऊपर से नीचे आने पर। सिंपल सा है, मैंने बताया था जेड स्टार बराबर जेड माइनस का सिग्मा। अब ये देखो जेड था पहले तो, तो अब जो सिग्मा है अपन ने पढ़ा था ना, आप ध्यान से समझना किस तरीके से आप याद रखोगे। सिग्मा क्या कर रहा था, लेफ्ट से राइट जाने पर आपका डिक्रीज कर रहा था। अब सिग्मा आपका डिक्रीज कर रहा था तो आप खुद फील कर सकते हो कि जेड स्टार बोले तो अफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या करेगा, इसका उल्टा हो जाएगा, क्योंकि नेगेटिव चार्ज आ गया ना। अगर नेगेटिव चीज भाई आप ऐसे समझो ना, नेगेटिव चीज है और उसके अपन अपोजिट जाएंगे तो क्या होगा, पॉजिटिव, मतलब ये इंक्रीज कर रहा था वो दूसरा क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। तो आप ऐसे समझ सकते हो कि अफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज अगर स्क्रीनिंग अफेक्ट लेफ्ट से राइट जाने पर आपका डिक्रीज कर रहा था तो जेड स्टार बोले तो अफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या करेगा आपका इंक्रीज करेगा, ठीक है। और ऊपर से नीचे जाएंगे तो ये क्या करेगा आपका डिक्रीज करेगा। तो आप ये सिंपल सा समझ सकते हो, ठीक है।
ये ध्यान रहा है, ये आप करेक्ट कर लेना, ये गलत लिखा हुआ। हाँ मतलब ऊपर से नीचे से ऊपर जाएंगे तो सही है, ऊपर से नीचे जाएंगे तो ये क्या करेगा आपका, अ, जैसे ये लेफ्ट से राइट जाएंगे तो इंक्रीज करेगा और ऊपर से नीचे जाएंगे तो आपका डिक्रीज करेगा। जस्ट उल्टा करना है कुल मिलाकर, बस कंफ्यूजन में रहना ही नहीं है। स्क्रीनिंग अफेक्ट में जो होता है उसका जस्ट उल्टा करना है। स्क्रीनिंग अफेक्ट में अपन ने चेक कर ही लिया। उसके बाद में अपन बात करते हैं periodic trend of physical property, ठीक है। और तो पीरियडिक ट्रेंड जो फिजिकल प्रॉपर्टी का चेंज है वो लास्ट लास्ट में अपन ने, अ, डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद में अपन एटॉमिक रेडियाई के बारे में सबसे पहले डिस्कस करते हैं। ये फिजिकल प्रॉपर्टी के अंदर आती है, तो फिजिकल प्रॉपर्टी में अपन एटॉमिक रेडियस डिस्कस करेंगे, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी डिस्कस करेंगे, आयनाइजेशन एनर्जी डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये सारी चीजें इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी डिस्कस करेंगे, ये सब आपके अंदर अपन डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले अपन एटॉमिक रेडियाई का कॉन्सेप्ट समझते हैं, ठीक है। तो एटॉमिक रेडियस देखो सबसे पहले लिखा हुआ है, it is defined as the half of the internuclear distance between two atom. इसको अपन क्या करते हैं, ये एक एटम है और ये एक एटम है, दोनों के जो न्यूक्लियस है इनकी डिस्टेंस का आधा कर देंगे तो ये क्या होता है आपका एटॉमिक रेडियाई होता है। और ये तीन प्रकार की होती है, covalent radius, metallic radius, van der Waals radius. Covalent के बीच में बॉन्ड बनेगा तो आपका क्या हो जाएगा, कोवेलेंट रेडियस हो जाएगा, मेटल के बीच में बनेगा तो मेटल हो जाएगा। और नोबल गैस सबसे इंपॉर्टेंट याद रखना, अगर नोबल गैस के बीच में अगर बॉन्ड बन रहा है तो वो क्या होता है आपका वंडरवाल रेडियस, ठीक है। बहुत सिंपल है, इंपॉर्टेंट था, याद रखना, इसको अपन डिटेल में समझते हैं। अब ये आपका आ जाता है covalent radius. It is defined half of the internuclear distance between two nuclei atom of bonded. ये क्या है, कोवेलेंट, अ, जो रेडियस है, आप ध्यान दो, दोगे तो ये क्या है ना, कोवेलेंट रेडियस आपस में शेयरिंग द्वारा बनता है। अब शेयरिंग होती है, ये क्या करेंगे आपस में ओवरलैप करेंगे, ओवरलैप करेंगे तो ये जो डिस्टेंस है आप पता है ना कम हो जाएगी ये न्यूक्लियस की, तो ये कम हो जाएगी। तो आपको बस इतना सा याद रखना, एक ऑर्डर अपन देखेंगे लास्ट में, तो इन दोनों के आपस में ओवरलैप करते हैं तो डिस्टेंस आपकी क्या हो गई, कम हो गई। उसके बाद में अपन बात करें मेटेलिक रेडियस। मेटेलिक रेडियस मतलब मेटल मेटल के बीच बनेगा, तो ये बिल्कुल सरफेस टच होती है इनकी बस, तो ये एग्जैक्ट क्या हो जाएगा, रेडियस का हाफ हो जाएगा जो न्यूक्लियस की अपन देख रहे थे, तो ये क्या हो जाएगा, रेडियस का एग्जैक्ट आपका क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। उसके बाद में अपन बात करें आगे वंडरवाल रेडियस। अब वंडरवाल रेडियस के बारे में अपन बात करें तो ये क्या है, नोबल गैस के, अ, नोबल गैस से बनता है। और आपको पता होगा कि नोबल गैस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन फुलफिल होता है, उसको इलेक्ट्रॉन की आपस में जरूरत नहीं पड़ती है, तो ये ना तो ओवरलैपिंग करेगा, ना ये शेयरिंग करेगा, ना कुछ करेगा। तो इनकी डिस्टेंस क्या है आपस में पहले ही बहुत ज़्यादा होती है, पहले ये तो थी और अब और डिस्टेंस बढ़ गई। तो अगर आपसे सबसे पहले इंपॉर्टेंट लाइन ये है कि कोई भी आपसे पूछे कि सबसे ज़्यादा रेडियस किसकी होगी, तो आप बता सकते हो सबसे ज़्यादा वंडरवाल, उसके बाद में आपका बता सकते हो मेटेलिक, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आपने ये डिस्कस किया था। और उसके बाद में आप क्या बोल सकते हो, कोवलेंट। तो I think ये इंपॉर्टेंट, अ, जो ऑर्डर है आपको समझ में आ ही गया होगा कि सबसे ज्यादा रेडियस वंडरवाल, उसके बाद मेटेलिक, उसके बाद में कोवलेंट। वंडरवाल क्यों, क्योंकि नोबल गैस है, टच नहीं करते आपस में, ना डिस्टेंस थोड़ी बढ़ जाती है। उसके बाद मेटेलिक है, सरफेस टच होती है, और कोवलेंट है तो आपस में ओवरलैपिंग करते हैं तो डिस्टेंस क्या हो जाती है इंटरन्यूक्लियस के बीच में कम हो जाती है। तो इस तरीके से इंपॉर्टेंट रिलेशन आप याद रख सकते हो, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ये सिंपल सा आपका ऑर्डर लिखा हुआ आपके सामने, तो आप यहाँ से भी देख सकते हो।
उसके बाद में अपन बात करते हैं general trend of periodic of atomic radius. याद रखना एटॉमिक रेडियस के बारे में बात करें तो लेफ्ट से राइट जाएंगे तो अपनी क्या करेगी, डिक्रीज करेगी, और ऊपर से नीचे आएंगे तो अपना क्या करेगा, इंक्रीज, क्योंकि आपका जो ऊपर से नीचे आएंगे तो आपके ऑर्बिटल ऐड होते जाएंगे, तो इस तरीके से आप सिंपल सा देख सकते हो, ठीक है। क्योंकि साइज बढ़ेगी तो एटॉमिक रेडियस बढ़ेगी, आपको पता है periodic table में अपन लेफ्ट से राइट जाते हैं तो साइज डिक्रीज करती है, और ऊपर से नीचे आते हैं तो आपको साइज क्या करती है, इंक्रीज करती है, ठीक है। तो आप सिंपल सा समझ सकते हो। उसके बाद में अपन बात करते हैं आगे, सिंपल सा एटॉमिक रेडियस के बारे में वही बोला है अपन ने, increase from top to bottom, ठीक है, और लेफ्ट से राइट आपका डिक्रीज करती है। उसके बाद में अपन आगे बात करते हैं एटॉमिक रेडियस के बाद में एक्सेप्शन बात करते हैं एटॉमिक रेडियस, ठीक है। एटॉमिक रेडियस के बारे में अपन ने डिस्कस कर लिया, लेफ्ट से राइट क्या करेगा आपका डिक्रीज करेगा, और टॉप से बॉटम आने पर क्या करेगा आपका इंक्रीज करेगा। उसके बाद में एक्सेप्शन देख लेते हैं अपन। एक्सेप्शन देखते हैं अपन थर्टीन ग्रुप के अंदर आता है boron, aluminium, gallium, indium, thallium, ठीक है। तो एक्सेप्शन आपका जैसे अपन देखे तो आपको पता है कि एटॉमिक रेडियस ऊपर से नीचे आने पे क्या करनी थी, इंक्रीज करनी चाहिए थी। तो होना क्या चाहिए था, ये बैंगन, आलू, गाजर, इन थैला अपन ने पढ़ा ही है, तो ऑर्डर ये होना चाहिए था, ठीक है। लेकिन आपको याद रखना है कि ये एक्सेप्शन होता है कि एल्यूमिनियम और गैलियम की जो साइज है एटॉमिक रेडियस है वो सेम होती है। क्यों? क्योंकि ये क्या है ना, डी, इनके पास डी इलेक्ट्रॉन होते हैं, और डी इलेक्ट्रॉन होते हैं तो ये क्या है ना, जो न्यूक्लियस है इनको क्या, इनके पास में इतनी पावर होती नहीं है, तो ये क्या करता है, न्यूक्लियस को खींच ले जाता है। तो इन दोनों की साइज क्या हो जाती है, बराबर। रीजन में लिखा हुआ है कि due to poor shielding effect of three D electron of gallium, ठीक है। तो जो, जो इनकी पुअर शील्डिंग होती है तो न्यूक्लियस क्या करता है, इनको खींच ले जाता है, तो इस वजह से एल्यूमिनियम और गैलियम की साइड क्या हो जाती है, बराबर हो जाती है। ये एक्सेप्शन है, आप याद रखना, कभी भी आपसे डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। सिंपल था, एक्सेप्शन था, आपने याद रखा होगा। उसके बाद में अपन बात करते हैं आयनिक रेडियस के बारे में। बेसिकली आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि आयनिक रेडियस और एटॉमिक रेडियस सेम है, बस इतना से याद रखना है आपको, सारी चीज सेम है। बस जो आयनिक रेडियस में याद रखना कि एनाइन की रेडियस होती है वो सबसे ज़्यादा होती है। उसके बाद में आप बात करते हैं न्यूट्रल एटम, और सबसे कम किसकी होती है, कैटाइन की। अपन एग्जाम्पल के थ्रू भी अपन इसको समझ सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं आपको बात करूं आयनिक रेडियस के बारे में कि ओ माइनस का टू, ठीक है, और एफ माइनस, अब आपको इन दोनों में आयनिक रेडियस का कंपेयर करना है। तो आप सिंपल सा बताओ, अगर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन की बात करूं तो ऑक्सीजन के पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हैं, टेन, और एफ माइनस के पास भी कितने हैं, टेन। तो आप बता नहीं सकते ना कि इस, किसमें एटॉमिक आयनिक रेडियस ज़्यादा होगी। तो मैंने आपको बताया कि एनाइन के ऊपर जितना ज़्यादा नेगेटिव चार्ज होगा उसकी एटॉमिक जो आयनिक रेडियाई है वो उतनी ही ज़्यादा हो जाएगी, हमेशा याद रखना। तो O minus two is greater than F minus. और दूसरी तरीके से आप एक तरीके से और याद रख सकते हो, जितना एटॉमिक नंबर कम होगा उतनी ही आयनिक रेडियाई की होगी ज़्यादा। तो ऑक्सीजन का फ्लोरीन से एटॉमिक नंबर कम है तो ऑक्सीजन ज़्यादा हो जाएगा। ये कब लगाना है, जब आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज है। तो आप बिल्कुल इंपॉर्टेंट लाइन याद रखना कि फॉर आइसो इलेक्ट्रॉनिक जो अपन ने डिस्कस किया था फर्स्ट क्लास में, आइसो इलेक्ट्रॉनिक के लिए आयनिक रेडियाई या एटॉमिक रेडियाई Inversely proportional to atomic number, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, काफी बार एग्जाम में आपको देखने का मिलेगा, तो ये आप याद रखना। उसके बाद में अपन बात करते हैं गैसियस एटम के लिए जो आयनिक रेडियाई का ऑर्डर है वही मैंने आपको बताया था, ऊपर से नीचे आते हैं तो क्या करती है, इंक्रीज करती है, तो लीना की रब से फरियाद सबसे ज़्यादा ये हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर अपन बात कर रहे हैं सॉल्वेशन के अंदर, पोलर सॉल्वेंट के अंदर, तो ये ऑर्डर उल्टा हो जाता है। क्यों? क्योंकि एल आई प्लस की साइज बहुत कम होती है, तो इसको वाटर के मॉलिक्यूल क्या कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा घेर लेते हैं, सराउंड कर लेते हैं, तो इस वजह से ये ऑर्डर क्या हो जाएगा आपका, उल्टा हो जाएगा। याद रखना इसको, इंपॉर्टेंट है गैसियस एटम के लिए ये, और आप सॉल्वेशन के बारे में बात करें पोलर सॉल्वेंट के लिए तो ये उल्टा ऑर्डर हो जाएगा, ठीक है। रीजन आपको समझ में आ ही गया। अब बात करते हैं अपन आयनाइजेशन एनर्जी क्या है। देखो आयनाइजेशन एनर्जी कुछ नहीं है, सिंपल सा है, कोई भी एक एटम है ए, ठीक है, और अगर अपन को क्या है ना, ए आयनाइजेशन एनर्जी की सिंपल सी डेफिनेशन है क्या, कोई भी एटम से एक इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए आपको उसको कितना एनर्जी देनी पड़ेगी, वही क्या है आपकी आयनाइजेशन एनर्जी है, ठीक है। तो कोई भी एटम था एक, एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकाला अपन ने, एनर्जी दी, तो यही क्या है आपको आयनाइजेशन एनर्जी आपकी होती है, सिंपल सा, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट है कि आयनाइजेशन एनर्जी हमेशा पॉजिटिव होगी, आयनाइजेशन एनर्जी हमेशा पॉजिटिव होगी। अगर पॉजिटिव होगी तो इसको बोलते हैं एंडोथर्मिक, और अगर नेगेटिव होगी तो एक्सोथर्मिक। लेकिन आयनाइजेशन एनर्जी क्या होती है आप ऑलवेज पॉजिटिव, ठीक है, हमेशा आपका पॉजिटिव होगा, ठीक है। सिंपल सा था, अपन ने डिस्कस कर लिया। उसके बाद में अपन बात करते हैं कि सक्सेसिव आयनाइजेशन एनर्जी क्या है। देखो A converted into A plus, एक इलेक्ट्रॉन लॉस किया अपन ने, क्या किया, आयनाइजेशन एनर्जी दी इसको, आयनाइजेशन एनर्जी बन हो गया। अब इसको फिर से एक इलेक्ट्रॉन निकालना है तो आयनाइजेशन एनर्जी सेकंड हो जाएगा आपका, तो ये क्या करेगा, ए प्लस टू प्लस एक इलेक्ट्रॉन और फिल कर दी, बाहर निकाल दिया इसने। तो ये जो प्रोसेस चल रहा है I E one I E two, तो ये सारा सारा क्या है आपका सक्सेसिव एनर्जी है। और सबसे इंपॉर्टेंट आपको ये याद रखना है, जैसे एक इलेक्ट्रॉन इसने फिर से निकाला अपन ने, आई ई थ्री दिया तो आपका ए प्लस थ्री हो गया और प्लस क्या गया एक इलेक्ट्रॉन। तो सबसे इंपॉर्टेंट ये याद रखना है कि जितना ज़्यादा अपन आगे बढ़ते जाएंगे तो सबसे ज़्यादा आयनाइजेशन एनर्जी के बारे में आपसे पूछे तो आई ई थ्री होगा, मतलब I E three is greater than I E two is greater than I E one. ये क्या है आपका सक्सेसिव आयनाइजेशन एनर्जी का पूरा प्रोसेस है। इसको अपन आगे स्लाइड के द्वारा भी देख सकते हैं, जैसे अपना ये सिंपल सा देख लिया अपन ने, ionization energy one, ionization energy second, ionization energy third, ionization energy four, और इस तरीके से ये सारी चीज़ आपके सामने है। तो अगर अपन बात करें कि सबसे ज़्यादा आयनाइजेशन एनर्जी किसकी होगी तो फोर, फिर थर्ड, फिर सेकंड, फिर क्यों, क्योंकि साइज कम होती जा रही है। भाई मैं इतना मोट, ये कोई भी एटम है, एक इलेक्ट्रॉन निकाला थोड़ा छोटा हो गया, फिर एक और निकाला छोटा हो गया, अब साइज छोटी होती जाएगी तो न्यूक्लियस के पास उतना चलता जाएगा, तो इलेक्ट्रॉन निकालना अपने लिए क्या हो जाएगा, टफ हो जाएगा, और इलेक्ट्रॉन निकालने अगर टफ हो जाएगा तो अपन को ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी। तो सिंपल सा आप इस लॉजिक से भी इसको समझ सकते हो, ठीक है। उसके बाद में अपन आगे बात करते हैं।
ये आपने देख लिया, सबसे ज़्यादा आयनाइजेशन एनर्जी फोर की होगी, किससे, थर्ड से, सेकंड से, वन के, और ये सिंपल सा ऑर्डर आपके सामने है, ये आपको दिख ही रहा है, ठीक है। उसके बाद अपन बात करते हैं variation of first ionization enthalpy of atomic number from, uh, Z बराबर वन टू सिक्सटी, ये आपके बारे में सामने है, इसको अपन डिस्कस करते हैं। एक मिनट आप पानी पी लेता हूं मैं। अपन बात करते हैं variation of first ionization energy. सबसे इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है, जितनी भी नोबल गैसेज होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, आप याद रखना हमेशा। जितने भी नोबल गैसेज होती है उनकी ये सबसे ज्यादा होती है, ठीक है। ये देखो at the maxima are noble gas. Noble gas बोले तो helium, neon, argon, krypton, xenon, ये सारी सारी नोबल गैस है। इनकी आयनाइजेशन एनर्जी है, क्या है, सबसे ज्यादा होती है, एक्सेप्शन है, आप याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और उसके बारे में अपन बात करें एल्कली मेटल, तो ये बेचारे गरीब है, बिल्कुल नीचे पड़े रहते हैं, ठीक है। ये सारे के सारे क्या है आपके, आ, सिंपल सा आपको दिखा, आपके क्या एल्कली मेटल है, ये बिल्कुल नीचे पड़े होते हैं, इनकी आयनाइजेशन एनर्जी आपकी सबसे कम होती है और नोबल गैस की सबसे ज़्यादा होती है। और सबसे इंपॉर्टेंट आप एक चीज़ याद रखोगे कि periodic table के अंदर सबसे ज़्यादा आयनाइजेशन एनर्जी अगर होती है किसी की तो वो है हीलियम। आपसे डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जा, पूछा जा सकता है कि सबसे ज़्यादा आयनाइजेशन एनर्जी periodic table के अंदर किसकी होती है, तो आप बता दोगे हीलियम की होती है, ठीक है। आपने ग्राफ के द्वारा भी समझ लिया, सिंपल सा ये आपके सामने दिख ही रहा है, ठीक है। उसके बारे में अपन बात करते हैं आगे, factor affecting ionization enthalpy. Ionization energy atomic size के क्या होती है, इन्वर्सली होती है, थोड़ा सा याद रखना आप, क्योंकि जितनी ज़्यादा साइज होगी तो आयनाइजेशन एनर्जी क्या हो जाएगी, उतनी कम हो जाएगी, ठीक है। ये आप समझ लोगे। उसके बाद में अपन आगे बात करते हैं, क्योंकि एक चीज़ ये भी याद रखना, ionization energy directly proportional to charge upon size, charge upon size, जितना ज़्यादा चार्ज होगा आपकी आयनाइजेशन एनर्जी ज़्यादा होगी। ये देखो सिंपल से लिखा भी हुआ है, greater the attraction between nucleus and electron proton outer most and revolve the electron is more difficult, ठीक है। तो ये चार्ज के डायरेक्टली और साइज की होती है, इन्वर्सली होती है। उसके बाद अपन शील्डिंग इफेक्ट के बारे में बात, बात कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा किसका होगा, एस पी डी एफ, क्योंकि एस ऑर्बिटल पास होगा तो इलेक्ट्रॉन निकालना अपने लिए टफ हो जाएगा, तो ये सिंपल सा आप ऑर्डर भी याद रख सकते हैं। उसके बारे में अपन आगे बात करते हैं। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सबसे इंपॉर्टेंट है कि कोई भी अगर हाफ फील्ड ऑर्बिटल है या फुल फील्ड ऑर्बिटल है और उससे अपन को एक इलेक्ट्रॉन निकालना है तो अपने लिए क्या हो जाएगा, टफ, क्योंकि वो क्या है, एक स्टेबल ऑर्बिटल होता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर अपन आयनाइजेशन एनर्जी निकाल रहे हैं और अपन को हाफ फील्ड ऑर्बिटल या फुल फील्ड ऑर्बिटल का गेम आ गया तो हाफ फील्ड से निकालना अपने लिए टफ हो जाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए अपन को। तो ये आप बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना। एक्स, जैसे आप एग्जाम्पल के थ्रू समझ सकते हो, नाइट्रोजन ऑक्सीजन, नाइट्रोजन के पास सेवन इलेक्ट्रॉन होते हैं, फिल किए दो दो चार फिल कर दिए। अब आप देखो ये क्या है आपका हाफ फील्ड ऑर्बिटल, ऑक्सीजन के पास में अपन ने फिल किए ये क्या है आपका पार्शियली फील्ड। तो अगर बेसिकली अपन नियम से देखें तो किसकी ज्यादा होनी चाहिए थी, ऑक्सीजन की, लेकिन किसकी ज्यादा हो जाएगी, नाइट्रोजन की, सिर्फ एक रीजन से, क्योंकि नाइट्रोजन क्या बना रहा है आपका हाफ फील्ड ऑर्बिटल। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अपन आगे बात करते हैं उसके बाद में आयनाइजेशन एनर्जी, ठीक है, ये सिंपल सा आपने अभी देख ही लिया है। उसके बाद में अपन एक्सेप्शन देख लेते हैं, वही बैंगन आलू गाजर इन थैला, याद रखना, होना ये चाहिए था, लेकिन थैले में उसका इंडियम से क्या होता है, ज़्यादा होता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, याद रखना। कही सीता जी सुनो प्रभु, होना ये चाहिए था क्योंकि कही सीता जी सुनो प्रभु, ठीक है, आपको पता डिक्रीज कर दी है, लेकिन क्या करता है ये जो लेड है आपका, इसका टिन से ज़्यादा होता है, एक एक्सेप्शन ये भी है, आपको इसको भी याद रखना है, ठीक है। और उसके बारे में अपन बात करते हैं, साइंस टीचर विनीता कृपलानी मन फेकोनी क्यों जान जलाती हो, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि ये तो आपको पता है इनकी क्या होती है, साइज सेम होती है, ठीक है, आपने लेंथ एंड कॉन्ट्रैक्शन द्वारा पढ़ा ही होगा, ठीक है, और बाकी का अपन इसको एकदम डिटेल में डिस्कशन करेंगे रेगुलर क्लासरूम के अंदर, ठीक है। तो साइज सेम है तो आयनाइजेशन एनर्जी भी क्या हो जाएगी, सेम हो जाएगी। और यहाँ से लेके और मैग्नीज तक ये जो आयनाइजेशन एनर्जी है, यहाँ पर उल्टा लिखा हुआ याद रखना, ये डिक्रीज करता है, ठीक है, और ये क्या करता है, कॉपर से लेके जिंक तक आपका क्या करता है, इंक्रीज करता है, ठीक है। ये सिंपल सा ऑर्डर है, आपको याद रखना, एक्सेप्शन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, डायरेक्ट आपसे पूछा जा सकता है। उसके बाद में अपन बात करते हैं आयन एंथैल्पी के बारे में, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी, ठीक है, याद रखना इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी का सिंपल सा मतलब क्या होता है, एक जैसे आयनाइजेशन एनर्जी में अपन क्या सीख रहे थे, एक इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए कितना एनर्जी देना पड़ेगा, और इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी का सिंपल सा मतलब है एक इलेक्ट्रॉन अपन को देने के लिए कितना एनर्जी का, ठीक है, मतलब उधर इलेक्ट्रॉन निकाल रहे थे, इधर इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे अपन देंगे, बस इतना सा डिफरेंस है, ठीक है। इसको अपन सिंपल सा समझ सकते हैं, कोई भी एक एलिमेंट है, एक इलेक्ट्रॉन दिया, एक्स माइनस बनाया, तो ये जो एनर्जी देनी पड़ेगी इसको क्या बोलते हैं अपन, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। सिंपल सा है, आप याद रखोगे। सिंपल सा आप इधर भी देख सकते हो, कोई भी एक एटम था, इलेक्ट्रॉन दिया, आयन बनाया, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी हो गया। और सबसे इंपॉर्टेंट याद रखना, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी है वो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का क्या होता है, नेगेटिव साइन से डिनोट करते हैं इसको, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट रिलेशन है, आप इसको याद रख सकते हो। उसके बाद में अपन बात करते हैं सक्सेसिव एनर्जी के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से समझोगे तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा। एक ऑक्सीजन था, इलेक्ट्रॉन इसको दिया, ओ माइनस बनाया, एनर्जी आपको देनी पड़ी नेगेटिव में, ठीक है, इलेक्ट्रॉन दिया। लेकिन अगर अपन सेकंड जो ओ माइनस बना, अब इसको इलेक्ट्रॉन देंगे तो ध्यान दो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन का क्या होगा, रिपल्सन, तो अपन को बहुत ज्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी, तो जो सेकंड इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी होगी वो क्या हो जाएगी आपकी, पॉजिटिव हो जाएगी, और ये ऑलवेज पॉजिटिव होती है। सबसे इंपॉर्टेंट ये लाइन है कि अगर अपन फर्स्ट इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी या फर्स्ट इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी की बात करें तो वो नेगेटिव है, लेकिन सेकंड की अगर अपन बात करें तो वो पॉजिटिव होगी, क्योंकि इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन का क्या है, रिपल्सन, क्योंकि पहला इलेक्ट्रॉन देने के बाद में एटम क्या बन जाएगा, एलिमेंट आपका आयन बन जाएगा, और आयन बन जाएगा तो जब एक इलेक्ट्रॉन एक्सट्रैक्ट करेंगे तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन का रिपल्सन होता है, इस वजह से उसको बहुत ज़्यादा एनर्जी की जरूरत पड़ती है। तो आप यहाँ भी इस तरीके से आप इसको समझ सकते हो, इंपॉर्टेंट है, याद रखना। उसके बाद में फैक्टर अफेक्टिंग बारे में बात करें तो वही जेड अफेक्ट के जो होता है उसकी डायरेक्टली होती है, और स्क्रीनिंग अफेक्ट क्या होता है इनवर्सली होती है, और इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जैसे वही आयनाइजेशन एनर्जी में अपन पढ़ा एटॉमिक रेडियस की तरह सिंपल सा एटॉमिक रेडियस क्या होती है, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी इनवर्सली होती है, ठीक है। उसके बारे में अपन बात कर लेते हैं जनरल ट्रेंड, ठीक है। इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी लेफ्ट से राइट जाते हैं, डिक्रीज करती है, थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है, याद रखना ये इंक्रीज करता है और ये इंक्रीज नहीं, ये क्या करता है आपका डिक्रीज करता हुआ, ठीक है। इसको थोड़ा आप करेक्ट कर लेना, ठीक है, मिसप्रिंट हो गया था। और सिंपल सा वही सेम टू सेम अपन ने आगे जो पढ़ा है वही है, ठीक है। उसके बारे में अपन बात करते हैं F C L B R I, ठीक है। अब याद रखना आप किस तरीके से याद रखोगे, एक्सपेक्टेड था भाई फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। अभी अपन ने क्या देखा कि इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी ऊपर से नीचे आते हैं तो क्या करती है, डिक्रीज करती है। तो होना क्या चाहिए था आपका, फ्लोरीन, फिर क्लोरीन, फिर ब्रोमीन और फिर आयोडीन। लेकिन फ्लोरीन और क्लोरीन में एक चीज याद रखना आप, फ्लोरीन की साइज क्या होती है, छोटी होती है। अब साइज छोटी होती है तो ये नेगेटिव चार्ज, ये नेगेटिव चार्ज आपस में क्या हो जाता है, इनका रिपल्सन हो जाता है। तो क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो होती है वो फ्लोरीन से ज्यादा हो जाती है। सबसे इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, सेम टू सेम आता है। अगर आपको इसको चीज को आपने समझ लिया तो आपका क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। तो ये एक्सेप्शन है, ये अपन एक्सपेक्टेड था, लेकिन ये आपका रियल आंसर होता है, क्लोरीन फिर फ्लोरीन फिर ब्रोमीन फिर आयोडीन। आपको समझ में आ गया, क्योंकि फ्लोरीन की साइज क्लोरीन से क्या होती है, छोटी होती है, तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन का रिपल्सन के कारण इस तरीके से आप इसको समझ सकते हो, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट था, याद रखोगे आप। फिर उसके बाद में अपन बात करते हैं मेटेलिक कैरेक्टर के बारे में। तो याद रखना मेटेलिक कैरेक्टर जो होता है ये इनवर्सली होता है आपके आयनाइजेशन एनर्जी के, इंपॉर्टेंट है याद रखना। और जो मेटिक कैरेक्टर, मेटेलिक कैरेक्टर है ये डायरेक्टली होता है आपका बेसिक प्रॉपर्टी के, ठीक है, इंपॉर्टेंट है बहुत याद रखना, डायरेक्ट आपका क्वेश्चन आ जाता है। उसके बारे में अपन देखो मेटेलिक कैरेक्टर के बारे में बात कर सकते हैं, सिंपल सा ही आपके सामने लिखा हुआ है। ये अपन डिक्रीज करेगा लेफ्ट से राइट और ये क्या करेगा आपका इंक्रीज करेगा, ठीक है, क्योंकि अपन ने पढ़ा ही था आयनाइजेशन एनर्जी क्या कर रही थी आपकी, बताओ, लेफ्ट से राइट इंक्रीज कर रही थी, तो मेटेलिक करेक्ट इनवर्सली होता है, तो ये करेगा डिक्रीज करेगा, उधर सेम टू सेम उल्टा हो जाएगा। तो आप ऐसे भी डायरेक्ट इसको समझ सकते हो, ठीक है। नॉन मेटेलिक कैरेक्टर आपके सामने ये क्या करेगा, इंक्रीज करेगा, क्योंकि इनवर्सली होता है वो डायरेक्ट, और उसके बाद में अपन क्या करेंगे, टॉप से बॉटम करेंगे तो क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। तो नॉन मेटेलिक कैरेक्टर भी आपके समझ में आ गया होगा। उसके बाद में अपन बात करते हैं ऑक्साइड के बारे में। सबसे इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट एक क्वेश्चन आता है आपसे, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जाता है डायरेक्ट एग्जांपल देखे कि ये एसिडिक ऑक्साइड है या बेसिक ऑक्साइड है या एम्फोटेरिक है या क्या है या न्यूट्रल ऑक्साइड है, ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी, ठीक है। तो आप याद रखोगे बेसिक ऑक्साइड के बारे में तो एन ए टू और एम जी ओ, ये सारे के सारे क्या है आपके बेसिक ऑक्साइड।
उसके बारे में अपन बात करते हैं एम्फोटेरिक ऑक्साइड के बारे में। तो A L two O three S I O A L two O three जो होता है कि आपका एम्फोटेरिक ऑक्साइड होता है, और जो एसिडिक ऑक्साइड है वो S I O two P two five S O three C L two seven, ये के सारे के सारे आपका क्या होता है, एसिडिक ऑक्साइड होता है। याद रखना ए एल टू ओ थ्री मतलब एल्यूमिनियम वाला जो ऑक्साइड है वो क्या है आपका एम्फोटेरिक ऑक्साइड है, सबसे इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक है। उसके बारे में अपन बात करते हैं आगे, ये आपको समझ में आ ही गया। हाँ एक चीज और याद रखना आप, मैं बताता हूँ आपको कि जो C O N O N two O ये सारे के सारे आपके न्यूट्रल ऑक्साइड होते हैं, याद रखना, न्यूट्रल ऑक्साइड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में कई बार डायरेक्ट आया हुआ है तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। उसके बारे में अपन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बारे में बात करते हैं। सिंपल सा जो अपन पढ़ रहे थे वही सेम टू सेम होता है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का सिंपल सा मतलब है कि एक एटम है को अपन को खींचने के लिए कितना वो करना पड़ रहा है, चार्ज अपन को वो कर सकते हैं, तो वो सारी चीजें क्या है आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है। The tendency of an atom in chemical compound to attract the shared pair of electron toward itself is called electronegativity. पकड़े अपन के एक इलेक्ट्रॉन कितना पकड़े रह सकते हैं, वो अपनी कितनी स्ट्रेंथ है, वही क्या होता है आपका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होता है। जैसे फ्लोरीन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, हाइड्रोजन को क्या कर रहा है, ये खींच रहा है, तो ये सबसे ज्यादा क्या है आपका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एलिमेंट, ठीक है। सिंपल सा एटॉमिक साइज के ये इनवर्सली होता है, याद रखना, सिंपल सा। चार्ज के ये डायरेक्टली होता है, याद रखना। और स्क्रीनिंग इफेक्ट के क्या होता है, ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। सिंपल सा आपने देख लिया, जो अपन रेगुलर वही एटॉमिक रेडियस सारी चीजें अपन ने पढ़ी लिया, सेम टू सेम आप यहाँ से देख सकते हो। periodic table की बात करें तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी लेफ्ट से राइट जाने पर इंक्रीज करती है और टॉप से बॉटम आने पर आपकी डिक्रीज करती है। आप ऐसे भी समझ सकते हो, एफ ओ एन सबसे ज़्यादा फ्लोरीन, फिर ऑक्सीजन, फिर नाइट्रोजन, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, याद रख सकते हो, क्योंकि लेफ्ट से राइट जा रहे हैं तो आप देखोगे तो यहाँ से फ्लोरीन का आ रहा है आपका, यहाँ आ रहा है, फिर ऑक्सीजन, फिर नाइट्रोजन। तो आप देखोगे तो लेफ्ट से राइट इंक्रीज कर रही है, तो सबसे ज़्यादा फ्लोरीन, फिर ऑक्सीजन, फिर नाइट्रोजन, तो सबसे ज़्यादा फ्लोरीन, फिर ऑक्सीजन, फिर नाइट्रोजन। ये किसका ऑर्डर है आपका, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का, इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। ये लेंथोनाइड है, ये ऑक्टिनाइड है, ये भी आप थोड़ा सा देख सकते हो, ठीक है। उसके अपन बात करते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिव बारे में, आपने अभी देखा ही है ये, ठीक है। उसके बारे में अपन बात करते हैं, मेटेलिक कैरेक्टर इनवर्सली होता है, ठीक है, याद रखना, और नॉन मेटेलिक कैरेक्टर डायरेक्टली होता है। ये सबसे इंपॉर्टेंट रिलेशन है, आप याद रखना। उसके बारे में अपन बात कर सकते हैं, एग्जाम्पल के थ्रू देख सकते हैं। अगर आपका जो चेंज इन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो 100% कोवलेंट है, तो एग्जांपल देख सकते हो आपका, अगर ये जीरो है, अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में चेंज जीरो है तो वो क्या होगा आपका 100% कोवलेंट होगा, एग्जांपल देख लो आप। अगर ये 1.7 है तो 50% आयनिक या कोवलेंट भी हो सकता है, एग्जाम्पल। और अगर इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस 1.7 है तो बहुत ज़्यादा चांस है कि वो क्या होगा, आयनिक होगा। जैसे एन ए एफ है, टूटे के क्या बना देगा ये N A plus F minus, तो क्या हो गया आपका आयनिक हो गया। और अगर ये लेस देन 1.7 है तो पोलर कोवलेंट होगा, जैसे एच टू ओ जो H plus O H minus आप प्रेजेंट करता है। एग्जाम्पल में आप एक एक्सेप्शन याद रख सकते हो, जो एफ एच एफ होता है, तो आपने ये देखा N A F N A plus F N S ionic था, तो ये भी H plus F N S ionic होना चाहिए था, लेकिन ये क्या होता है आपका आयनिक होता है। ये भी आपसे एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जा सकता है, तो आप इसको भी आप याद रख सकते हो।
उसके बारे में अपन बात करते हैं डायगोनल रिलेशनशिप के बारे में। ये थर्ड पीरियड जो सेकंड पीरियड के जो एलिमेंट है, जो थर्ड पीरियड के एलिमेंट है, ये क्या करते हैं, डायगोनल रिलेशनशिप शो करते हैं। आपसे एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जा सकता है, तो याद रखना इनकी सारी सिमिलर प्रॉपर्टीज बाकी सारी चीज़ें क्या होती है, सिमिलर हो जाती है। जैसे लिथियम और बेरिलियम, मैग्नीशियम हो गया, बेरिलियम एल्यूमिनियम हो गया, बोरोन सिलिकॉन हो गया, कार्बन और आपका ये सिंपल सा फास्फोरस, ठीक है। तो ये सिंपल सा आपको याद रखना है, ये सारी चीज़ें आपको याद रखना है कि some element of certain group of second period and resemble much property with the element of the third period of next group element of second and third period are diagonal relation property. This phenomena is known as diagonal relationship, ठीक है। सिंपल सा आपने देख लिया, सेकंड और थर्ड एलिमेंट जो होते हैं ये सारे के सारे डायगोनल रिलेशनशिप शो करते हैं, ठीक है। कौन कौन करते हैं डायरेक्ट आपसे पूछा सकता है कि लिथियम के साथ कौन आएगा, मैग्नीशियम, बेरिलियम के एल्यूमिनियम, बोरॉन का सिलिकॉन और कार्बन का आपका फास्फोरस, ठीक है। उसके बाद अपन आगे बात करते हैं बेसिसिटी के बारे में बात करते हैं। तो बेसिसिटी आप सिंपल से देख सकते हो कि जो लिथियम है तो एल आई ओ एच आपका क्या बनाएगा बताओ, वीक बेस। और जो मैग्नीशियम है ये भी क्या बनाता है, वीक बेस, क्योंकि लिथियम और मैग्नीशियम मैंने आपको बताया था कि जो डायगोनल, जो डायगोनल रिलेशन शो करेंगे उनकी प्रॉपर्टी भी क्या होगी, सेम होगी। अब प्रॉपर्टी सेम होगी तो जब लिथियम आपका जो बना रहा है वो बेस बनाएगा तो आप सिंपल सा समझ सकते हो मैग्नीशियम भी क्या बनाएगा, बेस बनाएगा। और अगर लिथियम का नाइट्राइड बना रहा है एल आई थ्री एन तो एम जी भी बनाएगा, क्या बनाएगा, M G three N two बनाएगा। हार्डनेस के बारे में बात कर सकते हैं अपन, डेफिनेट के बारे में बात करते हैं, ये सारी चीजें आप देख सकते हो। अगर कार्बोनेट के बारे में बात करें तो वो डिकम्पोज हो जाएगा, तो ये भी क्या हो जाएगा, डिकम्पोज हो जाएगा। मतलब कुल मिला के बस मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जो डायगोनल रिलेशनशिप एलिमेंट शो करते हैं उनकी प्रॉपर्टी भी क्या होगी, सेम होगी, जो आप यहाँ देख सकते हो, ठीक है। उसके बारे में अपन आगे बात कर सकते हैं। ये आपकी सिंपल सी एटॉमिक रेडियाई, ये देखो बिल्कुल एकदम सारी क्या है, क्लोज है, तो आप देख सकते हो यहाँ से भी, ठीक है। ये एकदम फिजिकल प्रॉपर्टी है, आप डायरेक्ट डाटा देख के भी बता सकते हो कि जो डायगो, क्योंकि लिथियम और मैग्नीशियम क्या है, डायगोनल रिलेशन शो कर रहे हैं और डायगोनल रिलेशन शो कर रहे हैं, तो आप देख सकते हो कि इनकी एटॉमिक रेडियाई है, आयनिक रेडियाई है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो डिफरेंस है लगभग लगभग क्या है, सेम आ रहा है। मतलब प्रॉपर्टी जो आपने देख सकते हो कि इनकी प्रॉपर्टी सारी क्या है, सेम है, ठीक है। उसके बाद अपन आगे बात करते हैं सिमिलर, जैसे बेरियम, जैसे अपन ने लिथियम मैग्नीशियम के बारे में देखा, ऐसे अपन बेरिलियम और एल्यूमिनियम के बारे में देख सकते हैं कि इनकी प्रॉपर्टी क्या होगी, सेम होगी, जो आपको स्क्रीन पर देख सकते हो। कोवैलेंसी के बारे में बात कर लो, एसिड के साथ रिएक्शन, ये सारी चीज़ें आपके सामने लिखी हुई है, तो आप यहाँ से देख सकते हो। बस मैंने एक लाइन आपको बोल दी, जो डायगोनल रिलेशन शो करेंगे उनकी प्रॉपर्टी फिजिकल केमिकल सारी क्या होती है आपकी, सेम होती है, ठीक है। उसके बारे में अपन आगे बात कर लेते हैं। ये आपके सामने आपका जो लिथियम है इसका बिहेवियर के बारे में बात कर सकते हैं कि जो लिथियम है वाटर के साथ रिएक्शन करके एल आई ओ एच बनाएगा और लिथियम ऑक्सीजन के साथ में क्या बनाएगा, लिथियम मोनोऑक्साइड बनाएगा। तो आप यहाँ से भी सिंपल सा देख सकते हो, ठीक है। उसके बारे में आपका और ये रीजन हो गया किसका, क्या ये साइज, क्योंकि लिथियम क्या जो एनोमलस जो बिहेवियर शो करता है, क्या कारण है उसका, small size, high polarising power, high ionization enthalpy और low electric positive character to other matter, ठीक है। तो ये सिंपल सा आप देख सकते हो। उसके बारे में अपन आगे बात करते हैं, ठीक है। ये आपका एक्सेप्शन हो गया और यहाँ से आपका ध्यान रखना, ये लगभग लगभग अपन ने सारा कवर कर लिया है। और ये आपका क्या है, periodic table आपका बिल्कुल खत्म होता है। ये बेरिलियम और अदर एलिमेंट है, इनकी प्रॉपर्टी है, आप यहाँ से ये पढ़ सकते हो, ठीक है, कि बेरिलियम जो होता है वो कोवेलेंट कंपाउंड शो करता है। बाकी ये जो कंपाउंड है ये क्या करते हैं आपके आयनिक कंपाउंड, इसका मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है, इसका लो होता है, ये सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हो, ठीक है। एनसीईआरटी की लाइन है, आप एनसीईआरटी बिल्कुल पढ़ा करो। मैं आपको बार बार बोलता हूँ कि जो अपन यहाँ डिस्कस कर रहे हैं एनसीईआरटी पढ़ो, ये सारी चीज़ें लिखी हुई है, आप पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि आपके कंपटीशन एग्जाम में एनसीईआरटी की, की जो डायरेक्ट लाइन टू लाइन उठ के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो अपन ने लगभग लगभग पूरा periodic table कम कंप्लीट कर लिया है, कवर कर लिया है। तो बिल्कुल आपका periodic table बिल्कुल अपन ने जितनी भी थ्योरी थी, जितने आपके आ सकते हैं एग्जाम में, सारी चीज़ें कवर करी है। नेक्स्ट क्लास में अपन periodic table के एमसीक्यू क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं और जहां से क्वेश्चन बार बार आते हैं एनसीईआरटी के लाइन से भी अपन थ्योरेटिकल क्वेश्चन देखेंगे और जो भी आपके क्वेश्चन एग्जाम में लास्ट ईयर आ रखे हैं वो भी देखेंगे और जो आने की प्रोबेबिलिटी है वो भी देखेंगे। तो जितने भी स्टूडेंट अपने साथ जुड़े हैं बिल्कुल रेगुलर जुड़े रहना, बहुत कुछ आपके साथ अपन डिस्कस करने वाले हैं, बहुत कुछ लाने वाले हैं। और ऐप पे भी अपना कोर्स कंप्लीट डिटेल में चालू हो चुका है, तो जो भी स्टूडेंट ज्वाइन करना चाहते हैं तो अपने ऐप पे आप आके जुड़ के अपने साथ लाइव क्लास ले सकते हैं, पर्सनल डाउट पूछ सकते हैं, पर्सनल गाइडेंस ले सकते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल आज का लेक्चर अपन करते हैं, नेक्स्ट क्लास में अपन आगे मिलते हैं, ठीक है, धन्यवाद।